गुड मॉर्निंग दोस्तों। दोस्तों आप लोग कैसे उम्मीद करते हैं कि आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों चैनल आज हम बात करने वाले हैं कि चैनल को monetize karne ke liye kya kya criteria होनी चाहिए और क्या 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 document lagta hai, सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। तो आप लोग ज़रूर इस वीडियो को पूरे देखिएगा। तो सबसे पहले चलिए बात कर लेते हैं कि criteria क्या क्या होनी चाहिए चैनल monetize karne ke liye। तो चैनल monetize karne ke liye आपको सबसे पहले तीन सौ पैंसठ दिनों के अंदर एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट करना पड़ता है। इतना जैसे ही आपके चैनल पर कंप्लीट हो जाता है, फिर इसके बाद आपको monetize के लिए अप्लाई करना पड़ता है। तो इसमें तीन स्टेप होता है। पहला स्टेप ऑटोमेटिक हो जाता है तुरंत। इसके बाद दूसरा स्टेप गूगल एडसेंस का होता है। तो गूगल एडसेंस का चौबीस घंटे के अंदर वो भी अप्रूव हो जाएगा। फिर इसके बाद आपका चैनल अंडर रिव्यू में जाएगा, तो जो कि एक सौ एक सौ दो दिन, यानी कि इसमें मैक्सिमम तीस दिन दिया रहता है, तो एक से दो दिन के अंदर हो जाता है monetize। फिर इसके बताते हैं कि document क्या क्या लगेगा। तो आपको बता दूं कि monetize karne ke liye document कुछ नहीं लगता है, केवल आपकी एज अठारह साल से ऊपर होनी चाहिए, तभी आपका गूगल एडसेंस अकाउंट बनेगा। और फिर जब दस डॉलर कंप्लीट हो जाएगा तो पैन कार्ड और पासपोर्ट और <clears throat> लाइसेंस, इन सभी से आप वेरीफाइड कर कर पिन मंगवा सकते हैं और आपका पैसा आने लगेगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। यदि अच्छी लगी हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।